जोर जबर्दस्ती यहे उनका कानून है और जोर जबर्दस्ती से यहां राजनीती चलाई जा रही है और दिल्ली से उसका नियंत्रन हो रही है राहुल गांदी ने संसद में 29 जुलाई को महा भारत में चक्र विहू का जिक्र करते हुए भाशन दिया था इसके बाद आज राहुल गांदी ने एक पोश्ट किया है जो खूब चर्चा में है उन्होंने दावा किया कि ED के एक अंदरूनी सूत्र ने उन्हें बताया कि उन पर छापा मारा जा सकता है राहुल गांदी ने दावा कि इन दोनों में से एक मेरे चक्र विहू भाशन से सहम इसके बाद संजे राउत ने इसे लेकर बड़ा आरोप लगाया है शिवसेना नेता संजे राउत ने कहा है कि कुछ भी हो सकता है राहुल गांदी पर हमला भी हो सकता है उनके खिलाब विदेशी धर्ती पर भी साजिस हो रही है वहीं शिवसेना यूबिटी नेता संजे र जिस महाराष्टा में वहाँ लोक तंत्र का freedom of praise, freedom of expression का कोई वदूद नहीं रहा है, अब जिस विधायक का आप नाम ले रहे हो, वो तो सत्ताधरी पार्टी का है एक विधायक, और दुसरा विधायक जो है, जितेंद्रावाद, वो विपक्षका है, दोने के ऊपर हमले होते ह तो कानून व्यवस्ता कहा है इस राज्य में, कहा है पूलिस, कहा intelligence है, बहुत सी बाते इस राज्य में चल रहे हैं, महाराष्टे बड़ा राज्य है, और महाराष्टा की जो पैचान है, देश में वो कानून व्यवस्ता के लिए महाराष्टा पैचाना जाता था, कि अगर बेस्ट लॉइन ओडर का है तो महाराष्ट में है, मुंबई में है, पुना में है, लेकिन दस साल में जब से मूदी जी आये है, उद्धोजी के कारेकाल में अपने देखा होगा, कानुन यवाफता ठीक रही, लोगों को जो दंगे भढ़काने वाले या इस वकास से काम करने वालों को बहुत कंट्रोल किया था, नेत्रूत वथा महाराष्ट को, लिडर्शित को, अब सत्ता पर कोई नियम बाहिये व्यक्ति बिठाया है, सविधान के खिलाब जाकर, वो तो गुंडागर्दी करेगा और गुंडागर्दी का समस्थन करेगा, आपने लोग पर देखा है, उसे पहले भी देखा है, जोर जबरदस्ती यहे उनका कानून है, और जोर जबरदस्ती से यहां राजनीती चलाई जा रही है और दिल्ली से उसका नियंत्रन हो रहा है, जिस पकार से दाउद एक जमाने में मुंबई का अंटर्वल कंट्रोल कर रहा था, उस तरह से मुंबई और माराष्ट्रे की सत्ता, और यह सब जो चल रहा है, दिल्ली से कंटल हो रहा है, गुदरास से कंटल हो रहा है, इसलिए हम सब उसी किमत भुगत रहे है, जो भी सरकार के खिलापा, जोर शोर से अपना आवाद बुलंद कर रहे है, लोग तंत्रा बचान के लिए उनके सब के खिलाप एक साजिस रची जा रही है, और यह साजिस यहाने विदेश के भुमी पर रची जा रही है, यह भी आपको बदा रहा हूँ, कुछ भी हो सकता है, हमले भी हो सकते है, हमारे सब के उपर, राहुल जी के उपर, इतना कह सकता हूँ, क्योंकि एक एक बार ये सब गहर कानुने काम मिस्स्यूज वाफ सेंट्रल एजन्सिस करके या गुंडों की मदद लेकर हम सब पर हमले हो सकते हैं